जन्पदिये पुलिस द्वारा चात्राओं के साथ छिडखानी करने वाले दो अभियुकतों को पुलिस मुढ़ फेर में किया गया गिरफतार दिनांग 4 अक्तूबर 2024 को थानातर कुलवाक्षे तरांतर गत ग्राम नरायनपुर में कुछ मंचले युवकों द्वारा स्कूली के साथ छोणखानी करने के संबंद में स्कूल प्रबंधक स्वतंत्र मिशन सेंट्रल एक एंधमी सिस्वान रायनपुर की लेखे तहरीर के आधार पर थाना स्थानिये पर मुकदमा संख्या 426-2024-174, 122-131, BNS का अभियोग पंजी करीत करते हुए विवेचना की जा रही अभियोगतों के पैर में गोली लगी है अभियोगतों के पास से दो देशी तमंदा वकार्तूस बरामद हुआ है, जो इलाजत है, स्थिती सामन्य है, अभियोगतों को गिरफतार कर निमानुसार कारेवाई की जा रही है की घड़ना घटित हुए थी, जिसका वीडियो सोचल मेडिया पर भी बारेल हुआ था, इस संबन में थाना तरकुलवा पर अग्यात अभियोगतों के पहचान की गई, आज यह सूचना मिली, यह अभियोगत, सिर्शिया मार्क पर कहीं जा रहे हैं, इस सूचना पर हमारी के में सह्क्री हुई और अपन्ति की गई, अभियोक्तों को दे करकेThen के उनके ऊबर फाइरिंग की गै्あー पुलिस के दोरा जवावि पारी में जो कारवाई की गे उसमें दो विवो के फायर में भूली लगी लगी है और दोनों अभियोग्तों अब्युक्तियों के नाव रितिक यादों और धीरस पटेल हैं जो मुलूप से बैकुंट फूल थाना तरकुलवा छेत के रहने वाले मौकें पर सांती व्युस्ता कायम है किसी प्रकार की कुई कानून व्युस्ता की सबस्या नहीं है